गोवा की बात कर लेते हैं। गोवा दो ही सीटें हैं, साउथ गोवा और आपको बता दें कि जो साउथ गोवा है और ईस्ट गोवा है, नॉर्थ गोवा है, अगर उसकी बात करें तो बीजेपी के खातों में यहां भी दोनों सीटें जाती हुई नजर आ रही है। यहां पर कांग्रेस का इस बार खाता नहीं खुल रहा है। लेकिन अगर 2019 की बात करें तो यहां पर एक में कांग्रेस और एक में बीजेपी ने जीत दर्ज की थी, लेकिन इस बार 2024 के चुनावों की अगर बात करें तो यह आंकड़ा बदलता हुआ नजर आ रहा है। बीजेपी यहां पर भी क्लीन स्वीप करती हुई नजर आ रही है। और यहां पर देखिए जिस तरीके से माना यह जा रहा था कि अगर इंडी गठबंधन यानी कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ती तो हो सकता है कि यह आंकड़ा बदल सकता था, पुराना आंकड़ा रिपीट हो सकता था। लेकिन जिस तरह से यहां पर एक बड़े भाई की भूमिका नहीं निभाई गई है, जिसके चलते यहां पर कांग्रेस को तो नुकसान उठाना ही पड़ रहा है और बीजेपी के खाते में दोनों सीटें जाती हुई नजर आ रही है।